मैं उमेश आपका अपना YouTube channel diamond super study में आपका स्वागत करता हूं। और आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि आज Chemistry की क्लास होगी। जैसे आपको पता है कि मैं Chemistry और बायो पढ़ा रहा हूं आप लोगों को। बहुत धुआंधार चीज़ें आपको आज बताऊंगा मैं, जिससे आपको जानना बहुत आवश्यक है कि ठोस अवस्था क्या है। ठोस अवस्था में सुनने में ठोस बहुत बड़ी चीज़ लगती है, लेकिन बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, एकदम छोटी चीज़ है। आप देखते जाइए कि कैसे कैसे आपको पढ़ना है और क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, और बहुत छोटी से छोटी चीज़ें में आपको समझ में आएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको हम पढ़ाएंगे ठोस अवस्था। ठोस अवस्था क्या है, ठीक है, ठोस अवस्था में होता क्या है, उसमें कितने प्रकार होते हैं, ठीक है, इसके बारे में हम थोड़ा विस्तार से पढ़ेंगे। और बहुत सारी डरने की चीज़ नहीं है, आप पढ़ते जाइए और सब कुछ आपको रटता जाएगा। चलिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे ठोस अवस्था। ठोस के बारे में हमें पढ़ना, जो हमारा पहला चैप्टर है हमारी Chemistry का, सबसे पहले क्या है, ठोस अवस्था। देखते हैं ठोस अवस्था। ठोस वीडियो रखो, वीडियो रखो, उसके प्रकार वगैरह, ठीक है। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ठोस अवस्था, उसके बारे में जानकारी लेते हैं थोड़ी कि क्या होती है ठोस अवस्था, ठोस क्या है। जैसे सुनने में आता है बहुत बड़ी चीज़ है, क्या होगा ठोस अवस्था, ये हमारी हो गई ठोस अवस्था, जो हमारा चैप्टर, ठीक है। ठोस अवस्था क्या है, देखिए इसकी परिभाषा क्या है, उसकी परिभाषा पूछी नहीं जाती है, लेकिन हमें जानना बहुत जरूरी है। तो ठोस अवस्था क्या है उसके बारे में हम जानकारी लेते हैं सबसे पहले थोड़ी सी। तो ठोस अवस्था जो हमारे, आप कह लीजिए कि जो हमारा पदार्थ होता है, जो हमारा पदार्थ होता है वह कई प्रकार में बटा होता है। वो सबसे पहले देखेंगे तो जो हमारा पदार्थ होता है, हमारा कोई द्रव्य या कह लीजिए हमारी कोई वस्तु हो, तीन अवस्था में होती है। सबसे पहले कौन सी होगी, एक होगी ठोस, पहली अवस्था हो जाएगी, दूसरी हो जाएगी द्रव्य, ठीक है, फिर होगा गैस, ठीक है। तीन अवस्थाएं होंगी, सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है, क्लियर। चलिए अब हम देखेंगे ये तीनों अवस्थाएं अलग अलग हैं, क्योंकि भाई ठोस अलग है, जाने से बहुत बड़ी चीज़ लग रही है, और द्रव मतलब ढीली चीज़ लग रही है, गैस मतलब उड़ गई, तो इसलिए हमारी तीन अवस्थाएं हैं। तो सबसे पहले हम इनके बारे में जानकारी लेते हैं कि जो हमारा द्रव होता है वो कितने, जो हमारा द्रव होगा वो क्या होगा, गैस क्या होगी, इसकी परिभाषा इनकी क्या होगी, इनमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारी ठोस अवस्था है, द्रव या गैस की जो अवस्थाओं को बनाते हैं, उनमें एक प्रकार का एक अणु पाए जाते हैं, एक प्रकार के अणु पाए जाते हैं। उन अणुओं को हम बोलते हैं अवयवी अणु। क्या बोलते हैं, अवयवी, अवयवी कण बोलते हैं।
ये अवयवी कण होते हैं जिनके निर्माण से या जिनके सुसंगठित होने से या जिनके संघनन और विरलतन माध्यम से क्या होते हैं, गैस, द्रव और गैस का निर्माण करते हैं। तो हम देखेंगे जो हमारे अवयवी कण होते हैं वो कैसे कैसे किसमें किनमें किस प्रकार से होते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे, देखिए यहाँ पे ठोस आता है, तो ठोस के बारे में हम देखेंगे कि ठोस की अवस्था में अवयवी कण हमारे क्या होते हैं, कैसे जुड़े होते हैं और वो कैसे जुड़े होते हैं, किस पे जुड़े होते हैं, ये भी हम बताएंगे आपको कि किस प्रकार से सुगठित होते हैं। तो पहले पहले देखेंगे हम ठोस को। तो ठोस होता जो हमारा है उसमें आप देखेंगे ठोस की मतलब कोई गुटका होगा या बहुत बड़ी चीज़ आपको लग रही होगी, ठोस सुनने से लग रहा है कि भारी चीज़ है। तो इसमें होता क्या है कि ठोस में जो हमारे अवयवी कण होते हैं उनका बहुत ही अधिक संघनन होता है, जिसके कारण वो ठोस की अवस्था में दिखाई पड़ती है, उसकी आकृति हमें दिखाई पड़ती है। तो जो हमारे जो उसमें कण होते हैं जो ठोस की अवस्था में, वो एक प्रकार के माध्यम में जुड़े होते हैं जिसे हम कहते हैं जालक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अभी भी जालक होते हैं। उन जालकों पर वो अपने संगठित स्थान पे जुड़े होते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे अगर ठोस की अवस्था में हम देखेंगे तो कैसे जुड़े होंगे अवयवी कण। तो देखिए कि एक कुछ ऐसी संरचना बनती होती है उसमें, उसी प्रकार की संरचना आपको देखने को मिलती होगी, किताबों में देखे होंगे या कहीं पे भी बहुत सारी चीज़ों में लिखा हुआ है कि इस प्रकार की संघनन चीज यानी जो हमारे ये अवयवी कण हैं वो क्या हो, एक प्रकार से चिपके हुए हैं, बहुत अधिक आकर्षक है इनके अंदर। तो ये क्या होंगे हमारे, ये एक ठोस होगा, इसका हमारा क्या होगा, ठोस होगा। और इसमें हम कैसे जानेंगे, देखिए जो ठोस होता है उसमें एक चीज़ कॉमन होती है कि उसका आयतन निश्चित होगा। क्या होगा? आयतन निश्चित होगा, ठीक है। इसका जो आयतन होगा वो क्या होगा, निश्चित होगा। जो ठोस होता है, एक बार ध्यान दीजिए कि जो ठोस होता है उसका आयतन क्या होता है, एकदम निश्चित होता है या वास्तविक होता है। और एक प्रकार देखिए तब वो ठोस कहा जाएगा। इसके बाद अगर और देखेंगे इसके और भी भाग होते हैं, इसकी जो आकृति होगी, आकृति जो होगी, इसका जो आकार होगा, आप ही देखिए आकार और आकृति दो प्रकार की चीजें होती हैं। एक होता है आकार, ठीक है, आप देख लेंगे, समझते चलें, एक होता है आकार, एक होती है आकृति। ये दो शब्द हैं लेकिन ये दोनों शब्द अलग अलग हैं, कहने को देखने में एक प्रकार से हैं, लेकिन आकार अगर हम कहेंगे किसी चीज़ का कि उसका आकार कैसा है तो हम उसको लंबाई की दिशा में ज्ञात करेंगे कि आकार कितना बड़ा है उसका। और अगर हम आकृति देखेंगे कि आकृति के बारे में तो उसका होलिया कैसा है, वो देखने में कैसी दिख रही है, ये चीज़ हम देखेंगे, वो होती है इसकी आकृति और आकार में उसकी लंबाई और चौड़ाई के बारे में ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले जब हम किसी ठोस के बारे में बात करेंगे तो क्या होगा कि उसके बारे में देखेंगे कि वो आकृति कैसी है, वो आकृति या उसकी जो हुलिया है उसका वो देखने में किस प्रकार लगता है। तो आकृति कैसी होगी इसकी, एक आकृति बन रही होगी जिसे हम अपनी आंखों से सही देख सकते हैं, ये गोला है या कैसा है, ये इस प्रकार से, ठीक है। ये तो हमारा ये हो गया। अब हम देखेंगे, हमें ये पता चल गया कि जो अवयवी कण एकदम संघनित होते हैं, खूब पास पास में लगे होंगे, एक गुटके के रूप में होंगे, तो हमारा क्या होगा, वो ठोस होगा। अब हमें इसकी परिभाषा देनी होगी, कैसे देंगे हम परिभाषा? जैसे पहले देखते हैं ठोस क्या है। तो हम ये बहुत सारे घूमने की व्यवस्था नहीं है कि वो चीज़ ये चीज़ ये वो पत्थर मिला के, हमें सीधे सीधे ये कहना है कि जिस जिस वस्तु का या जिस पदार्थ का आयतन निश्चित हो और आकृति निश्चित हो वो क्या होगा, हमारा ठोस होगा, ठीक है, या उसकी अवस्था ठोस होगी, ठीक है। समझ में आई बात? हम क्या कहेंगे, जिसका आयतन और आकृति निश्चित है वह क्या है, ठोस है। सबसे सरल तरीका है आपकी परिभाषा ज्ञात करने की। इसमें बहुत सारी घूमने की बात आपको नहीं बताना है, दुनिया चीजें, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत परिभाषाएं, अलग अलग किताबों में अलग अलग परिभाषा होंगी, लेकिन हमें क्या देखना है, क्या हम बताएं कि यहाँ पे जिसका आयतन आयतन और आकृति निश्चित है वह क्या है, ठोस है। और वह ठोस जो होगी और जिसकी जो आकृति होगी या उसका हुलिया होगा वो क्या होगी, ठोस अवस्था होगी। चलिए ये बात हमारी पता चल गई। अब हम देखेंगे द्रव के बारे में, इसकी भी जानकारी, क्योंकि हमें इनको पढ़ना नहीं है, इसको पढ़ना है ठोस अवस्था को। तो हम ये देख लेंगे कि ये द्रव क्या है। तो द्रव क्या है सबसे पहले देखेंगे। हमने यहाँ देखा कि जो अवयवी कण हमारे हैं वो क्या हुआ, एक संघनित है और बहुत पास पास में है, तो हमारा क्या होगा, ठोस होगा। और अब हम यहाँ पे देखेंगे होंगे इसमें भी अवयवी कण, लेकिन उनका आकार हुलिया अलग अलग होगा। जैसे कि एक यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ, एक ऐसे ऐसे बहुत सारे अलग अलग होंगे, होंगे पास में ही, लेकिन उनके क्या होगा, उनका कोई आकार निश्चित नहीं होगा। उनका आकार इसलिए निश्चित नहीं होगा कि ये जो द्रव होते हैं वो किसी दूसरे के माध्यम से अपना आकार निश्चित करते हैं। जैसे कि आप देख लेंगे, तेल को ले लीजिए ये, या घी को ले लीजिए, किसी प्रकार में वसाओं को ले लीजिए आप, या पानी को ले लीजिए। अगर वो किसी पात्र में रखा हुआ है, जग में रखा हुआ है तो जग का आकार है, अगर किसी भगोने में रखा है तो उसका आकार है, ठीक है। उस प्रकार से ये जो हमारे आयल होते हैं, जो हमारे द्रव होते हैं, वो क्या होते हैं, उनका आकार उसे निश्चित होता है। तो लेकिन हम इस प्रकार से क्या देखेंगे, लेकिन एक प्रकार बता दें उनकी आकृति सही नहीं होती है, उनकी निश्चित नहीं होती, लेकिन उनका जो आयतन होता है वो क्या होता है, निश्चित होता है। आयतन क्या होगा इनका, निश्चित होगा। भाई इनका आयतन तो होगा ही कुछ, ठीक है, समझ में आई बात। तो क्या होगा, इनका ये निश्चित होगा। उसके बाद जो हमारी आकृति होती है ये क्या होती है, इसकी आकृति क्या होगी, अनिश्चित होगी। उसी प्रकार से हम अगर देखा जाए कि किस प्रकार इसका बनाया हमने, उसी प्रकार इसका बना देंगे। अब यहाँ पे देखेंगे गैस का, इसके भी अवयवी कण वैसे ही होंगे, इसका निर्माण जैसे एक यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। इनमें होता क्या है, जो गैस हमारी होती है उनमें प्रतिकर्षण का बल लगता है, समुद्र का एक प्रकार से कह लीजिए प्रतिकर्षित होते रहते हैं उनके अणु, वो भागते रहते हैं उनको एक प्रकार से। ये भी क्या होता है, इसकी आकृति और आयतन, इनका ना ही तो आकृति होती है कोई, ठीक है, ना ही इनका कोई आयतन होता है, ठीक है। समझ लीजिए आप लोग कि ना ही इनका कोई आयतन होता है, ठीक है, ना ही हो इनकी कोई आकृति होती है। ये जिस प्रकार में जिसमें पात्र में होंगे उनके उस प्रकार की आकृति और आयतन उपस्थित करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा इनका क्या होगा, अगर इसकी परिभाषा देंगे तो आसानी से दे सकते हैं कि हमारी आकृति क्या है और आयतन क्या है। और हमारे कह लीजिए कि अब देखिए आयतन में अब अवयवी कण आप क्या आते हैं, अवयवी कण में विभिन्न प्रकार के आ गए, जैसे परमाणु क्रमांक के आधार पे भी उनके अणु होते हैं, उनको भी इसमें आयोग कर सकते हैं। जो हमारे अवयवी कण आते हैं इनमें के विभिन्न प्रकार के पदार्थ आ जाते हैं जो हमारे अवयवी कण होते हैं। तो आपको ये समझ में आया होगा कि हमारा ठोस क्या है और द्रव क्या है, गैस क्या है, ठीक है। ये तीनों चीजें बनती हैं अवयवी कणों के मेल से ही, लेकिन उनमें मिलने की क्रिया, उनमें गुण जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं, उनकी परिभाषा भी डिफरेंट होती है। समझ में आ रहा होगा आपको बहुत अच्छे से। मैं ये आशा करता हूँ कि क्लास आपको बहुत अच्छी लग रही होगी। तो ये हमारी ठोस अवस्था है, लेकिन हमें जो इंटर का हमें पढ़ना है सिलेबस, उसमें क्या है, हमें ठोस अवस्था पढ़नी है। इनके बारे में पढ़ना है कि कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे होते हैं, क्या होता है, क्या होता है। तो ये चीज़ें हम देखेंगे। ये हमको थोड़ा बहुत बताना आवश्यक था कि ये चीज़ें आपको जानना बहुत आवश्यक है कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, ठोस पढ़ने जा रहे हैं। कोई पूछ ले कि ठोस क्या होता है तो आप बता सकते हैं ठोस क्या होता है। आप बता सकते हैं कि आयतन क्या होता है तो ये बता देंगे आयतन क्या होता है, आकृति क्या होती है और द्रव क्या होते हैं, गैस क्या होता है। ठीक है, देखिए और एक प्रकार से हम बता देते हैं जो हमारे क्रिस्टलीय जालक होते हैं, क्रिस्टलीय जालक के ऊपर हमारे जो कण होते हैं लगे होते हैं, किस प्रकार लगे होते हैं, एक प्रकार की समझना हम आपको बता देते हैं, आप देख लीजिए ताकि आप भूले नहीं। देखिए एक प्रकार जब ये सब सभी प्रकार में वही क्रिस्टलीय जालक होंगे, लेकिन उनमें ए, उनकी आकृति क्या होगी, डिफरेंट होगी, और उनमें बसने वाले जो अवकण होंगे क्या होंगे, हमारे डिफरेंट होंगे। चलिए देखते हैं, एक कुछ ऐसी प्रकार की सेल के आकार की संरचना बनी होती है, आपने देखा होगा इस प्रकार की संरचना कुछ बनी होती है। ठीक है, बहुत सारे आपने देखे होंगे इस प्रकार की संरचना पाई होगी, आपने देखा होगा। इसके ऊपर जो जालक होते हैं एक प्रकार से सुसंगठित होते हैं और उनके मेल से जो होता है क्या बनते हैं, हमारे ठोस और द्रव गैस बनते हैं। चलिए देखते हैं इन पे जो हमारे कण होते हैं कैसे लगे होते हैं। जैसे देखिए एक यहाँ पे लगा हुआ है, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, इस प्रकार से इस पे क्या होते हैं, कण लगे होते हैं। और यही प्रकार जब उनके संघनन होते हैं या आप पास पास में ज़्यादा होते हैं, उनके आकर्षक बल अधिक होता है, तो क्या होंगे, वो एक प्रकार से सिमटे होंगे और अधिक मात्रा में लगे होंगे। इसी प्रकार से इसमें होता है, इसी प्रकार से द्रव में होगा, क्या होगा, एक ऐसे होगा, कोई ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, और यहाँ पे कहीं कण है, यहाँ पे कण है, यहाँ पे कण है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इस प्रकार द्रव में होता है। इसी प्रकार क्या होता है, इसमें होता है गैस में, दोनों में डिफरेंट होता है थोड़ा थोड़ा सा, लेकिन सारी क्रियाएं वही होती हैं। ठीक है, चलिए मैं बहुत ही ए, समझ रहा हूँ कि आप लोगों को हमारे जो वीडियो है बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा होगा, और इसी प्रकार से मैं आपको प्रॉपर वीडियो देता रहूँगा। और मैं आशा भी करता हूँ, बार बार यही कह रहा हूँ कि आप लोगों को अगर अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, हमें फॉलो कर रहे हैं, तो आप लोगों को अच्छे से हमारी क्लासेस समझ में आएंगी। चलिए आज पता चल गया कि हमें ठोस क्या है और द्रव क्या है और गैस क्या है, इसके बारे में पढ़ना है। अब हम पढ़ेंगे ठोस, उनके प्रकार कितने प्रकार के होते हैं और क्या चीज़ें होती हैं इनमें, ये सारी चीज़ें हम आप आगे की क्लास में पढ़ेंगे। चलिए ये मैं अब आप अपनी बात को यहीं पर करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। ठीक है।